नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sumit rathi, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। अच्छा दोस्तों, upsc की तैयारी जो ना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। इसके अंदर में हम बहुत छोटी-छोटी चीजें और बहुत जो हमारी रेगुलर तैयारी है उनका मतलब हमें एक सामंजस्य बनाना पड़ता है। हमने कुछ पढ़ा और हम भूल गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी किसी वीडियो में देखा और हम भूल गए, वो एक दिक्कत होती है। तो देखो, आपके लिए जो मेरी कमिटमेंट है उसमें कभी कोई कमी रही नहीं है और उसी कमिटमेंट को मैं फिर से दिखाने दोबारा से आ गया हूं आप लोगों के लिए। मेरी जो वीडियो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, किसी वीडियो के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं काट के आपके सामने लेके आऊंगा, वो बाइट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पूरा वीडियो दोबारा ना देखना पड़े। सो ये अगेन मेरा जो कमिटमेंट है आपके प्रति, तो ये उसका एक प्रमाण मैं देना चाहता हूं, मैं और कुछ आपके लिए करना चाहता हूं। सो दोस्तों प्लीज इन चीजों को लाइक कीजिएगा, इनको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। जितना प्यार आपने मुझे दिया इनको भी, इन वीडियोस को भी इतना प्यार दीजिएगा। एंड साथ साथ दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे साथ मिलके upsc को एक साल में क्रैक करना चाहते हैं तो मैं आपको अश्योरेंस दे रहा हूं, हम करके दिखाएंगे। और उसके लिए आप जुड़िए अनअकैडमी के साथ में प्लस कोर्स में। तो प्लस कोर्स में जब आप एनरोल करें तो बात कर लीजिएगा, सिंपल बोल दीजिएगा कि आप कोड यूज करना चाहते हैं sumit 10। Sumit 10 कोड जब आप यूज करेंगे दोस्तों SUMIT10, तो आपको मिलेगा मेरा गाइडेंस। पूरी upsc की तैयारी में आप मेरे साथ रहोगे, मैं खुद आपको गाइड करूंगा इस upsc की तैयारी में और इंश्योर करेंगे कि विद इन 1 ईयर हम इस अनअकैडमी, इस upsc के एग्जाम को क्रैक कर सकें। साथ ही साथ आप सभी बच्चों से निवेदन करूंगा, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल आपको पीछे दिख रहा है, इससे भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Let's crack it. CITES big cat task force. तो ये भारत के अंदर में ना पांच ये डिफरेंट डिफरेंट क्या है दोस्तों, बिग कैट है जो भारत के अंदर में पाई जाती है। These are the 5 big cat जो इंडिया में मिलती है। तो अभी आपको पता है साइट्स की कन्वेंशन चल रही थी पनामा के अंदर, है ना। तो पनामा की जो कन्वेंशन, साइट्स की जो कन्वेंशन चल रही थी, तो उन्होंने यहां पर big cat task force को अडॉप्ट किया है। मतलब ये बड़ी जो बिल्लियां होती है ना, इनका दुनिया भर के अंदर इलीगल ट्रेड हो रहा है और उस इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए संस्था, ये जो साइट्स है ना, ये एक हमने ये बनाया हुआ है इंटर गवर्नमेंटल, ये ट्रीटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन जो भी है। तो अभी इसकी बैठक चल रही है पनामा के अंदर। तो इन्होंने जो पिछली कॉन्फ्रेंस हुई थी cop 18 जो हुई थी साइट्स की, उसके अंदर में भी प्रपोजल आया था कि यार एक बिग कैट टास्क फोर्स बनाते हैं। तो उसी बिग कैट टास्क फोर्स के तहत में इनमें इन्होंने क्या किया दोस्तों, कुछ परिवर्तन किए हैं और इस बार फाइनली एक बिग कैट टास्क फोर्स को इन्होंने अडॉप्ट कर लिया है। तो उसी के बारे में चलो पढ़ते हैं थोड़ा सा, क्या है क्या नहीं है। So CITES COP 19 propose budget of एक लाख पचास हजार dollar for big cat task force. तो अभी साइट्स के अंदर में जो cop 19 में बैठक चल रही है उसमें बिग कैट के लिए 1,50,000 का जो, जो प्रपोजल है वो यहाँ पे अप्रूव किया, <coughs> किया गया है। जीएस पेपर 3 का है ये भी, कंजर्वेशन रिलेटेड इश्यूज। 19वीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के अंदर यानी कि cop के अंदर ठीक है, international trade in endangered species CITES adopted the decisions on a big cat task force from the previous cop, ठीक है, विद अ फ्यू अमेंडमेंट्स। एक कुछ अमेंडमेंट्स किए हैं, कुछ बदलाव किए हैं, और उस बदलाव के साथ में दोस्तों हमने बिग कैट टास्क फोर्स जो है इसको अभी लॉन्च कर दिया। तो cop 19 की जो बैठक चल रही थी इसमें पिछली cop की जो रिकमेंडेशन थी उसी को मानते हुए उसमें थोड़े से बदलाव करते हुए हमने बिग कैट टास्क फोर्स जो है ये बना दी है। The task force is for, uh, is a forum to discuss challenges that affect enforcement and implementation of laws regarding the illegal trade in big cat. मुद्दा क्या है, इसका पर्पस क्या है? ये जो बड़ी बिल्लियां हैं हमारी जो मैंने दिखाई थी, उनका जो अवैध व्यापार होता है ना, उसके संबंध में भाई कानून बनाने में और कानून को लागू करने के में क्या चुनौतियां हमारे सामने है, उसके ऊपर जो है चर्चा हो सके, इसके लिए एक मंच हम दे रहे हैं। तो ये जो बिग कैट टास्क फोर्स हम बना रहे हैं, इसके माध्यम से basically we are providing a मंच। हम एक ऐसा मंच दे रहे हैं दोस्तों, और उस मंच के माध्यम से ये जो जो प्रॉब्लम्स है ये डिस्कस की जाएगी। आप मेरी बात समझे, जो डिफरेंट प्रॉब्लम्स है, these problems will be discussed, ये प्रॉब्लम यहां पे डिस्कस की जाएगी। Participation of these parties in the task force could facilitate and promote exchange concerning possible best practices and solution. कह रहा कि जो टास्क फोर्स है इनमें पार्टियों की भागीदारी, संभावित सर्वोत्तम प्रथा, समाधान से संबंधित आदान प्रदान को सुविधाजनक और बढ़ावा दे दिया जाएगा। <clears throat> मतलब क्या है, देखो बिग कैट का इलीगल ट्रेड हो रहा है और उसके लिए हमने कानून बना रखे हैं। अब वो कानून की इंप्लीमेंटेशन में भाई साहब अलग अलग प्रकार के रोड़े अटक रहे हैं, ठीक है। तो क्या प्रॉब्लम आ रही है, किस प्रकार से हम उसको और सुविधाजनक बना सकते हैं, बेटर बना सकते हैं, उसी के लिए हम ये फॉर्म लेके आए हैं, ठीक है। और इस फॉर्म को हमने क्या किया है दोस्तों, लॉन्च। तो एक ये मंच दे दिया हमने भाई खिलाड़ियों को कि आओ एक नया मंच है आपके पास और इस मंच के माध्यम से आप चीजों को आगे बढ़ाओ। फंक्शन क्या है बिग कैट टास्क फोर्स का सर? कह रहा है कि it will discuss enforcement and implementation issue related to the illegal trade in specimen of big cat. क्या कह रहा है कि जो बड़ी बिल्लियां हैं इनके नमूनों में जो अवैध व्यापार हो रहा है ना, कि उनके कार्यान्वयन, उनके नियमों के कार्यान्वयन के मुद्दे पर यह चर्चा किया जाएगा, पहला। दूसरा, it will exchange intelligence and other information. भाई कोई इंटेलिजेंस मिली है कि बिग कैट का वहां पे गलत जो है नियमों का उल्लंघन करके व्यापार हो रहा है, या उसका स्टेटस, स्केल, डायनामिक्स, उससे संबंधित कोई भी चीज तो यहां पे शेयर की जाएगी, ठीक है। तो यहां पे इसके माध्यम से शेयर की जाएगी। Also they share information about technique and tools for identifying big cat specimen in trade and identifying needs. तो बेसिकली यही इसका काम है, ठीक है। Work to develop strategies and make recommendation to improve international cooperation. बड़ी बिल्लियों के नमूनों में अवैध व्यापार से संबंधित, ठीक है, साइट्स जो है कि परिवर्तन यानी कि नियमों के लागू करने में संबंध में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में सुधार करने के लिए रणनीति विकसित करने और सिफारिशों के लिए इसका निर्माण किया गया है।
तो कहने का मतलब क्या है कि जो बिग कैट का इलीगल ट्रेड हो रहा है उससे संबंधित जितने भी मुद्दे हैं उनको हाईलाइट करने के लिए हमने एक मंच यहां पे बना दिया है। अब बात करते हैं सर इस टास्क फोर्स की मेंबरशिप कितनों के पास है। तो दोस्तों ऐसे देश जिसके अंदर में बिग कैट पाई जाती है और जहां पर इनका इलीगल ट्रेड हो रहा है, जो जिन देशों के लिए ये बिग कैट का इलीगल ट्रेड एक बड़ी प्रॉब्लम है, ऐसे 44 देश हैं दोस्तों, ठीक है, और इन 44 देशों को हमने इसके अंदर में इंक्लूड किया है। Representative from the International Consortium of Combating Wildlife Crime यानी कि ICCWC, partner organisation, other parties and organisation expert who could contribute. तो ये तो है ही है, 44 देश हैं। उसके अलावा जो हमारा इंटरनेशनल कंसोर्टियम है कॉम्बैटिंग वाइल्ड लाइफ क्राइम यानी कि ICCWC, वो भी इसमें पार्टनर ऑर्गेनाइजेशन है। और, और भी कोई अपनी श्रद्धा से, अगर श्रद्धा भक्ति भाव से अगर इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहता है तो वो भी यहाँ पे आ सकता है, ठीक है, वो भी यहाँ पर क्या कर सकता है दोस्तों, आ सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। बिग कैट भारत के अंदर में, तो दुनिया में जितनी बिग कैट बड़ी बिल्लियां पाई जाती है उसमें से 40% बिल्लियां भारत के अंदर है। तो बिल्ली मौसियों का घर भारत है भाई, ठीक है। तो भारत के अंदर में इतनी सारी बिल्लियों की प्रजातियां पाई जाती है, इसका सीधा सीधा संबंध किससे है दोस्तों, भारत की जैव विविधता से। भारत की, भारत का भौगोलिक क्षेत्र जो है इतना डाइवर्स है यार, कहीं पहाड़, कहीं ये, कहीं ये, मतलब हर प्रकार का क्लाइमेट भारत के अंदर, मौसम भारत के अंदर में देखने को मिल जाता है। एक साल में 4 प्रकार के मौसम हम देख लेते हैं, अलग-अलग प्रकार की वनस्पति, अलग-अलग प्रकार के लैंडफॉर्म। तो ये जो है हमारे डाइवर्स कल्चर को, हमारी जो कंट्री है ना उसके डाइवर्स कल्चर को दिखाता है। कहीं पर जंगल है, कहीं पर डेजर्ट है, कहीं पर स्टेपी घास के मैदान है, कहीं पर दुनिया के सबसे हाईएस्ट माउंटेन है। तो इसी वजह से भारत की इतनी विविध प्रजातियों को देखते हुए तो 40% जो बिल्लियां हैं इस दुनिया की वो भारत के अंदर में ही है। तो ये भारत की एक शान है यार, मतलब एक किस्म से ये भारत की जैव विविधता को दर्शाता है, भारत के पोटेंशियल को दर्शाता है। India is the habitat of 5 big big cat. Bharat में मुख्यतः 5 बड़ी बिल्लियों की कैटेगरी पाई जाती है, प्रजाति। पहला रॉयल बंगाल टाइगर, इसको पेंथेरा टिग्रिस बोला जाता है, ठीक है। उसके अलावा एशियाटिक लाइन, इसको पेंथेरा लियो बोला जाता है। उसके बाद इंडियन लेपर्ड, इसको पेंथेरा पार्डस बोला जाता है, साइंटिफिक नेम है। उसके बाद है स्नो लेपर्ड, कहां मिलता है दोस्तों, हिमालय के अंदर, स्पीति वैली है ना, हाई ऑल्टीट्यूड एरिया के अंदर, इसको पेंथेरा उनसिया पाया बोला जाता है। And Indo Chinese clouded leopard, ये कहां पर, इसको बोला जाता है नियोफेल्सिस नेबुलोसा, ठीक है, ये इसका नाम है नेबुलोसा। तो ये 5 प्रकार की बिग कैट जो है ये भारत के अंदर में पाई जाती है, ठीक है। अब सर मैं इस पूरे टॉपिक का सार बता देता हूं। साइट्स की बैठक चल रही है कहां पर, पनामा के अंदर। इस बैठक का नाम है cop 19।
पहले cop 18 आई थी, cop 18 के अंदर बात हुई थी कि भैया ये जो बिल्लियां हैं ना, बड़ी बिल्लियां, इनके ऊपर एक हम टास्क फोर्स बनाते हैं जिसका काम होगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार के अंदर में इन बड़ी बिल्लियों का जो गैर कानूनी व्यापार हो रहा है, ट्रेड हो रहा है पेट बनाने के लिए। आप देखोगे बड़े बड़े अभी भी कम टू दुबई, वहां देखते हो किसी ने चीता बा, चीता बांध रखा है, किसी घर में किसी ने शेर पाल रखा है, तो वो सब चीजें हैं ना जो इलीगल ट्रेड हो रहा है, कहीं पर दवाई ववाई के चक्कर में या इनके खाल के चक्कर में इनको मारा जा रहा है, तो उन चीज़ों को रोकने के लिए हमने इस टास्क फोर्स का गठन करने की बात कही थी इससे पिछली कन्वेंशन में, ठीक है, साइट्स की जो पिछली बैठक थी। लेकिन अब फाइनली उसमें कुछ संशोधन करके हमने इसको अडॉप्ट कर लिया है। इससे फायदा ये होने वाला है कि जो टाई बिग कैट संबंधित जितने भी मैटर्स हैं, तो उन मैटर के अंदर में हमें क्या रहेगी दोस्तों, उन मैटर्स के अंदर में हमारे पास एक्सपर्ट नॉलेज रहेगी कि कानून है बट फिर भी क्यों इन कानूनों का उल्लंघन हो रहा है, कानून है लेकिन फिर भी क्यों इनका इलीगल ट्रेड हो रहा है। तो इस संबंध के अंदर में भारत को एक पूरा डिटेल विश्लेषण इस पे मिलेगा, ठीक है, सॉरी वर्ल्ड को, और हम बिग कैट के इलीगल ट्रेड को क्या कर पाएंगे, रोक पाएंगे। भारत में मैंने बताया कि इसमें कुल मिला के चवालीस देश हैं, एक अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन इसमें सहयोगी है, साथ साथ में और भी जो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इंडिविजुअल कैपेसिटी से वो इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों भारत का मैंने बताया, भारत में पूरी दुनिया की जो 40% जो बिग कैट है वो भारत में, जिसमें से पांच बिग कैट की वैरायटी जो है मैंने यहाँ पे बताई थी। ये हो गया। <clears throat> अब आ जाते हैं। अब दोस्तों देखो, कुछ दिन पहले आपको याद हो तो रहीनो जो है वो न्यूज में थे, साइट्स में, ठीक है। तो एक तो साइट्स पूरा पढ़ लो, इसकी अपेंडिक्स। अब आप कहोगे सर ये तो हम नहीं पढ़ेंगे, रिलेटेड सर्च में आप रोज काम देते हो। अच्छा ये पढ़ने की जरूरत कहाँ है बच्चों, एक बार बताना। अपेंडिक्स तो मैंने कराया हुआ है ना, इसकी अपेंडिक्स वन टू एंड थ्री मैंने खुद कराई हुई है ना आपको। तो मैं वही कह रहा हूं कि जब आप पढ़ रहे हो ना, एक इंटीग्रेटेड तरीके से पढ़ो, कनेक्ट करके पढ़ो, वो आपको बहुत ज्यादा क्या करेगा, हेल्प करेगा। प्रीलिम्स की बात करते हैं, पीटी की बात करते हैं। प्री में क्या है, तो प्री में सबसे पहले आपको ये बिग कैट टास्क फोर्स क्या होती है, पहला फंक्शन क्या है बिग कैट टास्क फोर्स का, मेंबरशिप किस किस के पास है बिग कैट टास्क फोर्स की, और ये बिग कैट भारत के अंदर कितनी है, और ये जो साइट्स है इसके बारे में। So these are the different मुद्दे जो आपको प्रीलिम्स के हिसाब से क्या करने हैं दोस्तों, डिस्कस करने हैं। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट?